हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टो इसकी मुल रेसिपीज, आज हम सीखने माने आलू की चटपटी मसालेदार सब्जी, तो चलिए देखते हैं इसकी चटपटी रेसिपीज फ्रेंट्स, कई बार ऐसा होता है कि घर में सब्जी नहीं होती, पर आलू जरूर मिल जाते हैं और आलू से बहुत बढ़िया सब्जी बन सकती है, ये रेसिपी सच में आपको बहुत पसंद आईगी और इसको बनाना तो बहुत ही आसान है, तो चलिए जल्दी से बनाते हैं आलू की मसालेदार सब्जी, इसके लिए हमने दो तिन बड़े आलू उबाल कर छील लिये और उनको क्यूप्स में काट लिया, उबाल कर आलू लेने का ये फायदा है कि एक्स्ट्रा स्टार्च पुरा निकल जाएगा, दो टेबल इस्पून लेंगे हम तेल, और लेंगे एक बारी कटी हुई हरी मेर्च और थोड़ा सा बारी कटा हुआ हरा धनिया, मसालों में हम लेंगे अमचुर पाउडर, राई जीरा, गरम मसाला, नमक, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, सौफ के कुछ दाने और ले लेंगे लाल मिर्च पाउडर, आपको ये मसाले घर म आसानी से मिल जाएगे, तो फटा-फट से बना लेते हैं आलू मसाला सबजी, एक कडाई गेस पर रखेंगे, फ्लेम रखेंगे, मीडियम टूल, कडाई में डालेंगे आप तेल, तेल को कर लेंगे गरम, जैसे ही तेल हो जाएगा गरम, अच्छी तरह से इसमें डाल इसमें हरी मिर्च, और अब डालेंगे हमारे आलू के क्यूप्स, इस पर डालेंगे हल्डी पाउडर, धनिया पाउडर, नमक और मिक्स करके इसे ढख देंगे, जिससे के हमारे मसाले थोड़े से भून जाएंगे, और इसका स्वाध भी आलू में पूरी तरह से उतर जाए लगभक 3-4 मिनिट हो चुके हैं, इसका ढखकर हटाएंगे, और अब बारी इसमें डालने की अमचुर पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, ये सब डालके इनको करेंगे अच्छे से मिक्स, एक दो मिनिट इन मसालों के साथ इसे कूप करेंगे, जिससे की सारा अच्छे से उतर जाएगा, गेस को कर देंगे अब बंद, ये हो गई हमारी आलू की मसालेदार सबजी तयार, इसे एक सर्विंग बाउल में निकालेंगे और गानिश कर देंगे हरा धनिया से, फ्रेंग्स है ना आलू की सबजी बनाना असान, तो फिर देर किस बात किये, आप भी ट्राइ कीजिए, ये स्वाधिष्ट चटपटी, आलू की सबजी और मुझे जरूर बताएए कैसी लगी है आपको, फ्रेंग्स अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो, तो इस वीडियो को लाइप कीजिए, और ऐसी ही और आसान रेसिपी देखने के लिए, हमारी चेमिन को सब्सक्रीब,